सब्जेक्ट है Project Management, टॉपिक है the principle of modern software management. This are class six, six semester topic, C S six zero four code है, subject code R G P Bhopal, unit one conventional software management. Content है the principle of modern software management. इसमें भी टेन, टॉप टेन प्रिंसिपल्स हैं और साथ में एक डिफरेंस बताया गया है कि कन्वेंशनल Software Management में जो प्रॉब्लम्स आ रही थी वो मॉडर्न Software Management के थ्रू कैसे सॉल्व की गई, ये प्रिंसिपल्स है यहाँ पे। अगर आप, आप लोगों का स्वागत है सुमित जैन चैनल में प्रोजेक्ट में, प्रोजेक्ट, Project Management में। अगर आपने अब तक मेरा चैनल SUSCRIBE नहीं किया हो तो please SUSCRIBE my channel and click the bell icon button. Chanakya संदेश। कोयल की सुंदरता उसके गायन में है, एक स्त्री की सुंदरता उसके अपने परिवार के प्रति समर्पण में है और, और एक बदसूरत आदमी की सुंदरता उसके ज्ञान में है तथा एक तपस्वी की सुंदरता उसकी धर्मशीलता में है। तो ये था चाणक्य का संदेश।
The principle of modern software management. In this modern software management ten principle है जो किसी द्वारा बोले बताए गए हैं, वॉल्कर रॉय के द्वारा बताए गए हैं। फर्स्ट है base the process of an architectural first approach. इसका मतलब है कि हम यूँ कह सकते हैं कि जो अप्रोच है किसके आर्किटेक्चर का, जो आर्किटेक्चर है सबसे पहला अप्रोच है किसके लिए, प्रोसेस की, प्रोसेस के लिए आधार है वो। तो हम सबसे पहले जो आर्किटेक्चर होता है वो सबसे सबसे इम्पोर्टेंट होता है डिसीज़न के लिए। सेकंड है इसमें लाइफ साइकिल जो किसके लिए इम्पोर्टेंट होती है, जो रिसोर्सेज जो, जो फुल, फुल स्केल डेवलपमेंट जो हमको ना पूरी तरह से उसको जो डेवलप करना है उसके लिए भी क्या होती है, कमिटेड होती है। नेक्स्ट है establish an iterative life cycle process. किसको एस्टेब्लिश करना है, इटरेटिव लाइफ साइकिल प्रोसेस को आपको एस्टेब्लिश करना है। तो हम ये कह सकते हैं जो आज की आज, आज का जो सिस्टम है, सॉफ्टवेयर सिस्टम की बात कर रहे हैं यहाँ पे, बहुत ही सोफिस्टिकेटेड होता है और उसमें ये सब चीज़ पॉसिबिलिटी नहीं हो पाती कि डिफ़ाइन करना है सभी जो, जो भी प्रॉब्लम्स है उसको डिफ़ाइन करना, उसका सॉल्यूशन को डिफ़ाइन करना और डिज़ाइन करना और साथ में सॉफ्टवेयर बिल्ड करना और फिर साथ में टेस्टिंग भी करना, वो भी सीक्वेंस फॉर्म में, ठीक है, to the end of the project में। सीक्वेंस में कोई भी चीज़ पॉसिबल नहीं है। जैसे वाटरफॉल मॉडल का हम जब यूज़ करते थे तो वाटरफॉल मॉडल में हर चीज़ सीक्वेंसिंग में होती थी, बट वो चीज़ अब आपके टाइम में पॉसिबल नहीं है। तो इसके लिए हमने किसका यूज़ कर रहे हैं, इटरेटिव प्रोसेस का यूज़ कर रहे हैं, जो, जो किसको रिफाइन करती है, प्रॉब्लम्स को, ठीक है ना। मतलब बार बार री रिफाइन करती है, प्रॉब्लम्स को अंडरस्टैंड करती है, उसके सॉल्यूशन को इफेक्टिव बताती है, इफेक्टिव प्लान बताती है, साथ में उसके सर्वर इटरेशन इंकरेज होते हैं बार बार। अगर मान लो हर किसी भी पॉइंट पे प्रॉब्लम्स आ रही है तो वापस से रीबैक हो सकते हैं, वो प्रॉब्लम सॉल्व करके वापस से आगे बढ़ सकते हैं, मतलब इटरेटिव मेथड का यूज़ करके कर सकते हैं। और इससे क्या होता है, हम क्या कर रहे हैं, इटरेटिव जो मेथड है उसको इंकरेज भी कर रहे हैं, बढ़ावा दे रहे हैं, और वो हमारे लिए ऑब्जेक्टिव को एक प्रकार से जो हमारे ऑब्जेक्टिव डिज़ाइन करते हैं, जो सॉफ्टवेयर डिज़ाइन कर रहे हैं उसको बैलेंस भी करती है।
कंपोनेंट बेस्ड डेवलपमेंट अब यहाँ किसकी बात कर रहे हैं कि जब हम मॉडर्न जब मॉडर्न डेवलपमेंट की बात करते हैं तो हम वहाँ किसका यूज़ करते हैं? कंपोनेंट बेस्ड डेवलपमेंट का यूज़ करते हैं, जहाँ पर ऑलरेडी पहले से ही क्या होते हैं कंपोनेंट बने हुए होते हैं और उस कंपोनेंट का हम यूज़ करते हैं। जिससे हमको क्या होता है, हम सबसे बेनिफिट क्या होता है कि हमको यूनिट ह्यूमन जनरेटेड कोड या कस्टम डेवलपमेंट जनरेटेड कोड की आवश्यकता कम हो जाती है। और साथ में क्या होता है, ये जो सेट ऑफ इसके अंदर क्या होता है, ऑलरेडी क्या होते हैं, प्री एग्जिस्टिंग कोड ऑलरेडी लिखे हुए होते हैं और ये क्या होते हैं, ये तो सोर्स के फॉर्म में होंगे या तो फिर एग्जीक्यूटिबल फॉर्मेट में होंगे, जो आ, साथ में क्या होगा उसका जो डिफाइन करता है इंटरफेस को भी और उसके बिहेवियर को भी डिफाइन करके रखेगा। तो अभी जो करंट जो मॉडर्न जनरेशन है उसमें इस तरह के कॉन्सेप्ट को यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है चेंज मैनेजमेंट इन्वायरमेंट। अब चेंज मैनेजमेंट इन्वायरमेंट का मतलब क्या है, जो इन्वायरमेंट चल रहा था ट्रेडिशनल इन्वायरमेंट, उसको चेंज करके हमको क्या नया इन्वायरमेंट क्रिएट करना। अब क्योंकि हम इटरेटिव डेवलपमेंट यूज़ कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि बहुत सारी चीज़ें हमको चेंजेस करनी पड़ेगी। मतलब आपका जो टीम के जो मेंबर है उनके साथ भी आपको जो वर्क होगा कॉन्करेंट वे में होगा, ठीक है ना। टीम जो होगी एक, एक दूसरे से कम्युनिकेट फॉर्म में होगी। जो भी आर्किटेक्चर हम यूँ बना रहे हैं उनको शेयर करना पड़ेगा, जो भी डॉक्यूमेंट हम बना रहे हैं वो सब चीज़ क्या होगी उन एक, एक, एक दूसरे से शेयर होगी। और साथ ही जो इसके नेसेसिटीज़ ऑब्जेक्टिव्स हमने ऑलरेडी जो बनाए हैं वो जो ऑब्जेक्टिव बन रहे हैं या नहीं, मतलब वो कंट्रोल्ड होने चाहिए, मतलब जो हम बना रहे हैं उसी बेस लाइन में वर्क होना चाहिए। मतलब कोई व्यक्ति जो भी टीम मेंबर्स के अंदर है वो कोई और कुछ अपना लॉजिक लगे कुछ और ना बना दे, तो ये सब चीज़ हमको कंट्रोलिंग करनी पड़ेगी। मतलब एक सब काम क्या होना चाहिए, बेस लाइन में होना चाहिए, रिलेटेड टू ऑब्जेक्टिव्स ही होना चाहिए। नेक्स्ट है राउंड ट्रिप इंजीनियरिंग। अब ये एक प्रकार से क्या है, हम यूँ बोल सकते हैं कि हमने जो इटरेटिव डेवलपमेंट प्रोसेस जो यूज़ करने वाले या यूँ सपोर्ट करेंगे तो सपोर्ट तभी करेगा जब काम क्या होगा, ऑटोमेटिक होगा, सिंक्रोनाइज फॉर्म में होगा। और जो भी इंफॉर्मेशन है, जो डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मेट है, उन सबको क्या करेगी, एक सिंक्रोनाइज फॉर्मेट में लेके आएगी या होमोजीनियस फॉर्मेट में ले आएगी और उस पर वर्क करेगी। अगर मान लो ये सब चीज़ अगर नहीं होती है तो प्रॉब्लम क्या आएगी कि हमको जो भी मैनेजमेंट है उसको वो वो चेंज मैनेजमेंट चेंज करना बहुत मुश्किल होगा, ऑटोमे ऑटोमेशन होना बहुत मुश्किल होगा, डॉक्यूमेंटेशन और टेस्टिंग करना तो और ही डिफ़िकल्ट काम हो जाएगा। और हम जो प्रोजेक्ट बना रहे हैं उसमें जो टाइमिंग लग रहा है वो भी रिड्यूस करना कम हो जाएगा, पॉसिबल नहीं होता। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि जो भी काम हो ऑटोमेटिक हो, सिंक्रोनाइज फॉर्म में हो, भले ही वो डिफरेंट फॉर्मेट में हो। साथ ही हम ये कह सकते हैं कि जो भी हम एक एक तो नेसेसिटी बहुत ज़रूरी है, इटरेशन प्रोसेस जब हम यूज़ करें तो फ्रीडम होना होना बहुत ज़रूरी, चेंज फ्रीडम बोलते हैं इसे हम, कि अपडेशंस करना बहुत ज़रूरी, जिससे हम क्या कर सकते हैं किसी भी पॉइंट में जाके कुछ भी चेंजेस कर सकें और वो सेम टाइम पर मतलब कहीं ना कहीं उसका इफेक्ट सब पूरे प्रोजेक्ट में शो होना चाहिए और वो विद इन इन्वायरमेंट ही होना चाहिए। ऐसा नहीं कि इन्वायरमेंट के बाहर जाके हम कुछ काम कर रहे हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है, इसे इसलिए हम बोलते हैं, हम राउंड ट्रिप इंजीनियरिंग बोलते हैं।
नेक्स्ट है मॉडल बेस्ड नोटेशन। अब मॉडल बेस्ड नोटेशंस क्या होता है? एक्चुअली ये एक नोटेशंस होता है जो किसको सपोर्ट करता है, रिच ग्राफिकल्स को करता है और टेक्सचुअल डिज़ाइन नोटेशंस को ज़्यादा सपोर्ट करता है, साथ ही विजुअल मॉडलिंग को भी प्रोवाइड करता है। अब ये चीज़ क्या है, एक्चुअली हम जो प्रोजेक्ट डिज़ाइन कर रहे होते हैं तो हमारा जो ग्राफिक्स बहुत अच्छा होना चाहिए, ठीक है ना, जिससे सामने वाला जो कस्टमर है बहुत अट्रैक्टिव हो, टेक्सचुअल डिज़ाइन भी वैसे ही होना चाहिए, ठीक है। और विजुअल नोटेशंस, विजुअल मॉडलिंग जो हमको प्रोवाइड होने से वजह से क्या हो रहा है कि जो हमारा जो प्रोजेक्ट है तो ट्रेडिशनल डिज़ाइन जो अप्रोच है उसको बहुत ही बेहतर बना रहा है, अंडरस्टैंडिंग बना रहा है और सामने वाला जो यूज़र है बहुत आसानी से समझ जाता है कि उसको करना क्या है। जैसे for example if you are using the ATM machine, तो आप वहाँ देख सकते हैं कि एटीएम मशीन में पहले से ही वहाँ सब चीज़ लिखी हुई होती है, वह आपने यूज़ की होगी कि विड्रॉ बटन क्या होते हैं, अकाउंट का कैसे यूज़ किया। तो ये क्या है, एक, एक ग्राफिकल नोटेशन डिज़ाइन किए हैं, कंपोनेंट का डिज़ाइन इस तरह से किया है कि आप एक जो नॉर्मल से नॉर्मल यूज़र है जिसको कोई अवेयरनेस नहीं है वो भी इस चीज़ को वर्किंग कर सकें। नेक्स्ट है seventh point, objective quality control. Objective quality control मतलब क्या है, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि क्वालिटी को कैसे के, जो है कंट्रोल किया जाए, या यूँ बोला जाए कि क्वालिटी को कैसे चेक किया जाए मिडिल द डेवलपमेंट. मतलब हर पॉइंट पे आपको क्वालिटी को चेंज चेक करना पड़ेगा। जैसे आपने डिज़ाइनिंग वाला पार्ट चालू किया तो डिज़ाइनिंग वाले पॉइंट पे भी आपको क्वालिटी चेक करनी पड़ेगी, फिर कोडिंग की कोडिंग पे भी जब टेस्टिंग करो टेस्टिंग पे भी करेंगे, और आखिरी में जब हम डिप्लॉय करने वाले होते हैं प्रोजेक्ट को तब भी आपको करना होता है। मतलब यूँ बोलें कि हम लाइफ साइकिल के हर एक पॉइंट पे हम कहीं ना कहीं क्वालिटी की को मेंटेन करते हैं और उसको कंट्रोलिंग करते ही हैं, और तब जाके हम क्या करते हैं, प्रोजेक्ट को डिप्लॉय करते हैं। उसके पहले हम डिप्लॉय नहीं करते। इससे क्या मालूम पड़ता है, प्रोजेक्ट की जो डेवलपमेंट है, progress and quality should be assessed in the middle of the development life cycles. Next है डिमॉन्स्ट्रेशन बेस्ड अप्रोच। अब आप जानते हैं कि हम दो तरीके से अप्रोच को शो कर सकते हैं, एक तो डॉक्यूमेंट बेस्ड, एक तो डिमॉन्स्ट्रेशन बेस्ड। डॉक्यूमेंट बेस्ड भी आप लोग कई बार प्रोजेक्ट बनाते हैं, पहले डॉक्यूमेंट डिज़ाइन करते हैं पहले और उसके बाद उसके बेसिस पे जो प्रोजेक्ट बनाना वो बनाते हैं। पर अभी हम जब मॉडर्न बेस्ड अप्रोच की बात कर रहे हैं तो वो क्या बोलते हैं कि डिमॉन्स्ट्रेशन बेस्ड अप्रोच का यूज़ कीजिए, और अगर डिमॉन्स्ट्रेशन बेस्ड अप्रोच का यूज़ करेंगे तो विजुलाइजेशन अच्छा होगा। उससे आप पहले से ही विजुलाइज़ कर लेंगे कौन सी प्रॉब्लम कहाँ आने वाली है और या उस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जा सकता है, मतलब और उसके बेसिस पे आप एलिमिनेट भी कर सकते हैं, जो भी डिफेक्ट्स होती है उसको ईजीली कर सकते हैं, एलिमिनेट करके उसको आर्किटेक्ट में जो डिफेक्ट आ रहे हैं उसको सॉल्व कर सकते हो। नेक्स्ट है इवॉल्विंग लेवल ऑफ डिटेल्स। अब इसमें क्या है, जो भी हम सॉफ्टवेयर बना रहे हैं तो सॉफ्टवेयर बनाते वक्त जो भी हर पॉइंट पे डिमॉन्स्ट्रेशन होना बहुत ज़रूरी है। मतलब जैसे फॉर एग्जांपल लॉगिन पेज बनाया, रजिस्ट्रेशन पेज बनाया, और फिर कंटिन्यूस जो आप पेज बनाते जाते हैं या प्रोजेक्ट के अंदर जो जो कंप्लीट करते जाते हैं मॉडल्स को, तो हर पॉइंट पे उसका डिमॉन्स्ट्रेशन होना ज़रूरी है और उसके ऑपरेशनल कॉन्टेक्स्ट में फॉर्म में होना चाहिए। किसी फॉर्म में, विद इन ऑपरेशनल कॉन्टेक्स्ट।
इसमें एक मैं एक पॉइंट और आता है कि जो प्रोजेक्ट इंक्रीमेंट हो रहा है, मतलब हर पॉइंट को अब जैसे प्रोजेक्ट हम एक बेस लाइन तैयार कर लेते हैं कि इस टाइम पे ये होना चाहिए, इस नेक्स्ट टाइम पे ये होना चाहिए, और हर पॉइंट का एक फेज क्लियर करते हैं कि इतने इतने टाइम पे ये सब चीज़ क्लियर हो जाना चाहिए। तो वो काम उसी तरीके से होना चाहिए, ऐसा नहीं कि कोई भी टाइम ज़्यादा लग रहा हो या कोई काम को बहुत जल्दी पहुँच रहे हैं वन, तो सब चीज़ का एक इक्वल टाइम होना चाहिए और उसके अंडरस्टैंडिंग भी वैसी होनी चाहिए और उसकी जो रिक्वायरमेंट है और वो जो हम रिक्वायरमेंट जो हमने गैदर की है और जो आर्किटेक्चर जिस तरह से बनाया है उस चीज़ को उस हर पॉइंट पे वो प्रॉपरली फुलफिल कर रहा है या नहीं, ये सब चीज़ भी क्या होनी चाहिए, मॉनिटर करना होगी, कंट्रोलिंग करनी होगी, तब जाके क्या होगा, इसका evolution level of details clear होगा हमारे को। लास्ट पॉइंट है एस्टेब्लिश कॉन्फ़िगरेबल प्रोसेस जो डेट is economically scalable. इसका मतलब ये कि हम कई, हम जैसा हम जब जब सॉफ्टवेयर डिज़ाइन कर रहे हैं तो हमारा एक, हमारा फोकस एक, एक प्रोसेस पे नहीं होना चाहिए। मतलब प्रैक्टिकली देखा जाए तो हमारे पास कई प्रोसेस होनी चाहिए उस फ्रेमवर्क के अंदर जिसका हम यूज़ कर सकते हैं उस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए या उस एप्लीकेशन को इस बनाने के लिए ऑर्गेनाइजेशन में। एंड साथ में क्या होना है, जो, जो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट प्रोसेस है must integrate economically of a scale developments, automation, architecture pattern and component. ये सब चीज़ भी क्या होनी चाहिए, आ, सब चीज़ कॉन्फ़िगर होनी चाहिए at the end of the project. तब जाके क्या होगा, हम सामने वाले को क्या कर सकते हैं, प्रोजेक्ट को डिप्लॉय कर सकते हैं या ये सब चीज़ होने के बाद ही हम कर सकते हैं। तो ये था मॉडर्न प्रिंसिपल अप्रोच, टेन अप्रोच थी जो इम्पोर्टेंट अप्रोच थी टेन। तो in figure four point in figure in figure the first five जो which are the main theme of my definition is an iterative process are summarized. In this case आप देख सकते हैं कि पांचों जो पॉइंट है इटरेटिव की जो प्रिंसिपल्स है, मतलब मॉडर्न प्रिंसिपल्स है जो यहाँ पे शो किएँगे। एक तो आर्किटेक्चर फर्स्ट अप्रोच जो किससे द सेंट्रल डिज़ाइन एलिमेंट के बेसिस पे होता है, iterative life cycle process the risk management element होता है, फिर component based the technology element होते हैं ये, और चेंज मैनेजमेंट इन्वायरमेंट होता है द कंट्रोल करना एलिमेंट्स को, और राउंड ट्रिप इंजीनियरिंग मतलब ऑटोमेशंस एलिमेंट्स के बारे में यहाँ पे डिस्कस किया था, जो ऑलरेडी हमने डिस्कस कर दिया है प्रिंसिपल्स में, उसको ऑलरेडी यहाँ पे डिस्क्राइब किया हुआ है। ठीक है, अब हम पढ़ते हैं, अब हम देखते हैं कि modern process approaches for solving conventional problems. तो कन्वेंशनल प्रॉब्लम को वो कैसे सॉल्व करता है, ठीक है, तो यहाँ पे हम इस चीज़ को थोड़ा सा डिस्क्राइब करेंगे। तो अगर मान लो टेन, टेन रिस्क बताई कन्वेंशनल प्रोसेस की, और उसी को चीज़ को यहाँ पे उनने मॉडर्न रिसोर्सेज में किस तरह से उसका रिसोल्यूशन फीचर्स बताएँ। जैसे फॉर एग्जांपल फर्स्ट दिया है कन्वेंशनल प्रोसेस में late breakage and एक्सेसिव स्क्रैप और रिवर्क के बारे में बोला है। तो इम्पैक्ट क्या होगा, क्वालिटी पे पड़ेगा, कॉस्ट पे पड़ेगा और शेड्यूल पे पड़ेगा, ठीक है ना। तो जब ये मॉडर्न की बात करेंगे तो आर्किटेक्चर फर्स्ट अप्रोच होगा, जो इसने ऑलरेडी हमने समझाया हुआ है, iterative development, automated change management and risk configuration, ये कन्फ्रंटिंग प्रोसेस होगी। फिर इटरेशन ऑफ की पर्सनल, तो क्वालिटी, कॉस्ट और शेड्यूल पे इस पर इम्पैक्ट पड़ेगा। तो सक्सेसफुल होगा, अर्ली इटरेशन होगा, trust worthy management and planning ही की जाएगी इसमें। ये इंपॉर्टेंट फीचर्स उसने बताए हैं, रिसोल्यूशन फीचर्स हैं, ठीक है। फिर इनएडिक्वेट डेवलपमेंट रिसोर्सेस, यहाँ कॉस्ट और शेड्यूल पे इम्पैक्ट पड़ेगा। तो environment as a first class artifact of the process, industry strength in an integrated environment, model based engineering artifact and round trip engineering, engineering. ये ऑलरेडी हमने सब डिस्क्राइब कर चुका हूँ पहले, जो हमारे टेन पॉइंट्स थे उस पर हमने ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो ये सिर्फ मैं यहाँ पे सिर्फ मेन मेन पॉइंट को जस्ट बता रहा हूँ किसके कहाँ पे इम्पैक्ट पड़ेगा और कहाँ पे कौन सी चीज़ को अप्लाई किया जाएगा। फोर्थ पॉइंट है एडवर्सियल स्टेक होल्डर, मतलब कॉस्ट और शेड्यूल पे इम्पैक्ट पड़ेगा तो यहाँ डिमॉन्स्ट्रेशन बेस्ड रिव्यू यूज़ किया जाएगा और यूज़ केस ओरिएंटेड रिक्वायरमेंट और टेस्टिंग का यूज़ करेंगे, हम फीचर्स का यूज़ करेंगे। नेसेसरी टेक्नोलॉजी इंसर्शन, मतलब कॉस्ट एंड शेड्यूल का इम्पैक्ट रहेगा। Architecture first approach and component base based development का फीचर्स का यहाँ पे मतलब प्रिंसिपल्स का यूज़ करेंगे। रिक्वायरमेंट क्रीप, मतलब यहाँ कॉस्ट और शेड्यूल पे इम्पैक्ट पड़ेगा तो iterative development, use case modelling and demonstration based review यहाँ पे फीचर्स का यूज़ करेंगे हम। फिर रिक्वायर फिर नेक्स्ट है एनालिसिस पैरालिसिस, तो यहाँ शेड्यूल पे इम्पैक्ट पड़ेगा तो डिमॉन्स्ट्रेशन बेस्ड रिव्यू और यूज़ केस ओरिएंटेड रिक्वायरमेंट और टेस्टिंग के जो का जो प्रिंसिपल है उसका यूज़ करेंगे। इनएडिक्वेट परफॉर्मेंस और क्वालिटी पर इम्पैक्ट पड़ेगा तो demonstration based performance assessment, early architecture performance feedback, इसका ये जो प्रिंसिपल्स थे इनका यूज़ करेंगे हम यहाँ पे। Over over emphasize on artifact, schedule पे इम्पैक्ट पड़ेगा तो demonstration based assessment and objective quality control principle का हम यहाँ यूज़ करेंगे। इनएडिक्वेट फंक्शंस, तो एक इसका इम्पैक्ट पड़ेगा क्वालिटी का, तो iterative development and early prototype incremental और रिलीजेस का प्रिंसिपल्स का यूज़ करेंगे। जो भी यहाँ पे जो ट्रेडिशनल जो भी प्रॉब्लम्स बताई गई थी उसको जो रिस्क थी उसको इन मॉडर्न प्रोसेस के द्वारा इनहेरिट करेंगे, रिस्क करेंगे, हटाया जाएगा इसको रिजर्व फीचर्स के द्वारा, मतलब इन प्रिंसिपल के थ्रू हम इनको हटा सकते हैं, ठीक है ना। तो this is a modern base approach या ये बोल सकते हैं modern principle based approach of programming management, of project management. Thank you.